नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MD Classes के यूट्यूब चैनल में। पिछले वाली जो reasoning की वीडियो थी, जो डे वन था, बहुत तगड़ा रिस्पांस दिया आप सभी ने, बहुत बेहतरीन चला था वो वीडियो। और इतना ज़्यादा हमने उसमें क्लॉक के बारे में बात किया था, जिसमें आप ये जानते हो कि भाई 90 डिग्री कितनी बार बनेगा, जीरो डिग्री कितनी बार बनेगा, और भी कई सारी बातें जो क्लॉक में पूछी जाती हैं। इस वीडियो में आपको मैं दो कॉन्सेप्ट क्लियर कराऊंगा, वो दोनों कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट और पूरी तरीके से क्लॉक का कर देंगे हम इस वीडियो में खात्मा। वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी लेकिन मजा बहुत आएगा, तो पूरी वीडियो को जरूर देखिएगा। और जो बच्चा एनटीपीसी की तैयारी कर रहा है, अगर उसने अभी तक MD Classes चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना भैया, तो तुरंत सब्सक्राइब कर लेना और जो बेल आइकॉन का बटन ये क्लिक कर देना। देखो अभी इशू क्या आ रहा है कि नोटिफिकेशन नहीं जा रही है, तो नोटिफिकेशन नहीं जा रहा तो भी हमने एक टाइम फिक्स कर लिया है, ये टाइम है आप सभी के लिए, इस टाइम पे वीडियो जाएगी ही जाएगी। अब अब चाहे नोटिफिकेशन जाए और चाहे नोटिफिकेशन ना जाए, ठीक है, हमने ये टाइम फिक्स कर लिया। तो आप ये सात बजे कर लो, ये क्योंकि बच्चे कह रहे थे कि सर इसको सात बजे कर दीजिए, तो हमने इसको सात बजे। तो आपको याद रखना दस, तीन एंड सात है ना, ये बात आपको तो याद रखनी किसी भी तरीके से, चाहे नोटिफिकेशन जाए चाहे ना जाए। मैथ का सेकंड पार्ट मैंने अपलोड कर दिया है, लगभग लगभग बीस से पच्चीस मिनट की वीडियो, और जबरदस्त उसमें मैंने पूरी की पूरी अलजेब्रा का आधा भाग खत्म कर दिया है। और मैराथन भी लेकर आ रहे हैं आप सभी के लिए कि एनटीपीसी का इस बार का कोई भी मामला आपके लिए रुके ना। तो चलो भाई देखते हैं क्लॉक का कौन सा कॉन्सेप्ट हम यहाँ पे देखने वाले हैं, क्लॉक के कौन से बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं, वो चीज़ें थोड़ा सा सीखेंगे और थोड़ा ध्यान से करेंगे। मैं एक काम करता हूँ, पिछले वाले वीडियो में बहुत सारे बच्चों ने यहाँ पे आंसर बताया था, मैं उनके थोड़े से नाम ले लेता हूँ क्योंकि बच्चों का कहना था कि सर थोड़े से नाम हम लोग के ले लीजिए। बहुत सारे बच्चों ने आंसर बताया था, उन सारे बच्चों के मैं नाम एक बार बता देता हूँ कितने सारे यहाँ पे बच्चे थे जिन्होंने आंसर सारे के सारे बताए थे। लगभग लगभग तीन हज़ार से ज़्यादा बच्चे उस वीडियो को देख चुके हैं। तो भैया उसमें मेंगी, तमन, आ, सो, आ, सुतापा, साथ ही साथ आ, फिल्मी प्लेनेट, दीपांशु, अंकुर, प्रणव, अश्वनी, अनिल, प्रियंका एंड बहुत सारे बच्चे हैं। लगातार इतने सारे मैसेजेस हैं सारे बच्चों के, है ना, बहुत सारे बच्चे हैं। तो इन सभी के जो है मैं नाम लेता रहूंगा, आप भी आंसर्स कमेंट करा करो, मैं लास्ट में आपको क्वेश्चन दूंगा तो आप उसके आंसर ही बताइएगा, ठीक। भाई देखो पिछले वाले वीडियो में हमने ये देखा था कि अगर मान लो हम बारह बजे से लेके शाम को पाँच बजे तक की बात करते हैं तो ये बताइए नाइन्टी डिग्री कितनी बार बनेगा। तो हमने कहा था भाई याद रखना जो नाइन्टी डिग्री होता है ना वो एक घंटे में दो बार बनता है। तो बारह बजे से लेके पाँच बजे तक का पाँच घंटा हो गया और पाँच घंटे में देखा जाएगा तो दस बार बनना चाहिए। लेकिन एक ऐसा टर्म समय आता है ना कि दिन में पूरा दो बार नाइन्टी डिग्री नहीं बनता। जैसे कि हम जहां समझते हैं एग्जैक्ट नाइन्टी तीन पे बचता है, इसका मतलब दो से तीन में नाइन्टी डिग्री नहीं बनता है। और एग्जैक्ट नाइन्टी एक बार नौ पे बनता है, यानी आठ से नौ में भी नाइन्टी नहीं बनता। मैंने पहले वाले पार्ट में बिल्कुल कंप्लीट समझाया, जाके देख लीजिएगा जिन बच्चों ने नहीं देखा, और प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, वो भी ध्यान से देख लो आप लोग, ठीक। अब आ जाओ जरा सा, तो यानी कि दो से तीन का समय आ रहा है क्या इसमें? बिल्कुल आ रहा है। आठ से नौ का समय आ रहा है? नहीं आ रहा। यानी सिर्फ क्या होगा, एक बार नहीं बनेगा और सही आंसर हो जाएगा आपका नौ is the right answer of this question. ये हमने पहले वाले पार्ट में ये क्वेश्चन देखा था, पक्का है सभी को क्लियर। अब आते इस पार्ट में समझते हैं क्या करेंगे। भाई देखो इस पार्ट में ये क्वेश्चन अब आपको बताने वाला हूं। जैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा कि तीन बजे से लेके अगर मैं बात करूंगा चार बजे के बीच में, तो एग्जैक्ट 90 डिग्री कितने बजे बनेगा? और आपको तीन चार ऑप्शन दिया रहेगा। मैंने नहीं पूछा कितनी बार बनेगा, मैंने पूछा एग्जैक्ट 90 डिग्री कब बजेगा, कब बनेगा, ये आपको बताना है। जबरदस्त क्वेश्चन है, समझो और सब के सब ध्यान से पहले एक बार कॉन्सेप्ट को समझो, फिर आंसर बताना अगला जब मैं क्वेश्चन पूछूंगा आपसे तब, ठीक। इसके लिए एक रामबाण फॉर्मूला है, वो है मिनट प्लस मिनट बाई इलेवन। कौन सा फॉर्मूला है भाई? रामबाण। क्या है? मिनट प्लस मिनट बाई इलेवन। अरे सर जी ये कौन सा फॉर्मूला है, हम तो पढ़े नहीं, तो मैं आपको बताता हूं कि भैया कौन सा फॉर्मूला और कैसे कर पाएंगे, ध्यान से समझना कि क्या है ये। देखो भैया, अगर मान लो सुई हमारी तीन पे बज रही है, तो हमने घंटे वाले तीन से पूछा ना कि तीन से चार में, तो हमने घंटे वाली तीन पे ही रख दी। नब्बे डिग्री कब बनेगा? जब ये सुई छः पे जाएगी तब। एक बार तो ये हो गया। दूसरा कब बनेगा? जब ये आपके लिए बारह पे जाएगी तब। भाई दो ही बार तो बन सकता है। अगर हमने घंटे वाली सुई तीन पे रख दी तो कब कब नब्बे डिग्री बन सकता है? एक तो जब छह पे जाए और एक तो जब बारह पे जाए, तो भैया यहां भी नाइन्टी और यहां भी नाइन्टी। अच्छा बताओ, जब सुई जो होती है आपकी छह पर होती है तो क्या आप उसको तीस मिनट बोलते हो कि नहीं बोलते हो? जैसे मानो कि बज रहा है साढ़े तीन, तो हम कहेंगे तीन बज के तीस मिनट का समय हो रहा है, तो मिनट क्या आ गया? तीस, यानी एक बार आपका तीस प्लस तीस बटे ग्यारह पे बनेगा। अरे बोलो हाँ या ना, क्या होगा? तीस प्लस तीस बटे ग्यारह पे बनेगा। और बारह मतलब होता है कि साठ, यानी एक बार आपका साठ प्लस साठ बटे ग्यारह पे बनेगा। बस क्वेश्चन खत्म। आप समझते हैं सॉल्यूशन। भाई तीस बटे ग्यारह को और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। हम इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो ग्यारह दूनी बाईस और बाईस और आठ तीस, यानी कि तीस प्लस दो आठ बटे ग्यारह कर सकते हैं। इसको फाइनल लिख सकते हैं बत्तीस आठ बटे ग्यारह, यानी कि तीन बज के बत्तीस मिनट आठ बटे ग्यारह पे घड़ी में एग्जैक्ट नाइन्टी डिग्री बनेगा। बात क्लियर? अब जरा इसको थोड़ा सा हम सॉल्व करते हैं। इसको क्या कर सकते हैं, इसको मैं लिख सकता हूं पचपन पाँच बटे ग्यारह, छः यहाँ पे साठ लिखा ही हुआ है, ठीक है, तो ये हो जाएगा पैंसठ पाँच बटे ग्यारह। मतलब कि मैं डायरेक्टली कहूँगा दूसरा कि तीन बज के, अच्छा पैंसठ पाँच बटे ग्यारह, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना कि भैया ये पैंसठ तो मामला गड़बड़ा जा रहा है, समझ रहे हो इस बात को, ये पैंसठ आगे चला जा रहा है तीन बजे के बाद। तो अगर हम यहाँ पे लिखते हैं तीन पैंसठ पाँच बटे ग्यारह, तो ये याद रखना कि भैया ये समय थोड़ा सा आगे चला जा रहा है, इस चीज़ का थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, ठीक है। ये समय क्या हो जा रहा है, थोड़ा सा आपके लिए आगे चला जा रहा है, इसको थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये तीन से चार के बीच में ना होके ये सिर्फ तीन से चार के बीच में एक बार नब्बे बनता है, और वो कब बनता है, तीन बज के बत्तीस मिनट आठ बटे ग्यारह पे। पैंसठ मतलब साठ मिनट से ऊपर, तो ये चार बजे वाले में चला जाएगा, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। अब समझते हैं ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। आपने देखो ऑलरेडी पढ़ाई है, पढ़ाई है, कब कब आपको क्या क्या चीजें होंगी, आपको बिल्कुल आराम से बात बिल्कुल क्लियर हो गया, ठीक है भाई, नोट कर लीजिए, क्लियर। चलो अगली बात पे आते हैं। अगली बात मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, मुझे बताना।
क्या चार बजे से लेके पांच बजे के बीच में ये बताओ 90 डिग्री कब कब बनेगा, जरा जल्दी से बताइए। चार बजे से लेके पांच बजे के बीच में 90 डिग्री, एक बार वीडियो को पाउच करिए और सब के सब बताइए कि एग्जैक्ट कब बनेगा। जानते हो तीन से चार वाले में क्यों गड़बड़ाया, एक समय हमने क्यों नहीं लिया, क्योंकि वो एक्चुअल में क्या होता है, तीन से जब चार पे जाते हो तो भैया याद रखना चार वाला तो आपने देख लिया कि इसके बाद बनेगा, लेकिन जब इससे पहले आते हैं ना तो वो फिर हमारे पास पहले आ जाता, मतलब दो बजे के बारे में बात कर लेता, और दो से तीन में तो एक ही बार बनता है ना, और फिर डायरेक्टली जाके वो तीन बजे बन जाता है। तो डायरेक्टली एक बार कब बनता है वो एक्चुअल में क्यों नहीं आया था, क्योंकि डायरेक्टली एक बार कब बनता है, जब एकदम एग्जैक्ट तीन बजता है तब, और ये ये तो चार बजे वाले में हो जाएगा, ठीक है, तो ये रॉन्ग हो जाएगा, इसको नहीं मानेगा। मैं आपको चार से पांच में सिखाता हूं, जरा समझना क्या होगा। उसने चार से पांच में पूछा है ना, यानी मैं क्या करूंगा, तो सीधे घंटे वाली सुई है, मैं इसको चार पे ही टिका दूंगा। अब नब्बे नब्बे डिग्री बताना है, अब नब्बे कैसे बताएंगे जरा समझो पिछले वाले क्वेश्चन से। क्या जब तीन पे था तो तीन पीछे आ जाओ और तीन आगे आ जाओ नब्बे, क्योंकि एक घंटे में तीस डिग्री का समय बनता है, एक घंटे में तीस डिग्री का समय बनता है। तो भैया जब चार बजे पे टिकाया तो तीस यहां, तीस तीस साठ तीस नब्बे, यानी जब एक बार सुई सात पे जाएगी तब बनेगा, और तीस तीस साठ तीस नब्बे यानी जब दूसरी बार सुई एक पे जाएगी तब बनेगा। सात पे जाती है तो समय को बोलते हैं पैंतीस, तो पैंतीस प्लस पैंतीस बटे ग्यारह पे एक बार बनेगा। एंड जब एक पे सुई जाती है तो बोलते हैं पांच, तो ये पांच प्लस पांच बटे ग्यारह पे बनेगा। इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं ग्यारह ग्यारह तिया तैंतीस, दो बटे ग्यारह, यानी पैंतीस तीन अड़तीस, दो बटे ग्यारह हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा ये अड़तीस दो बटे ग्यारह, तो यानी कि चार बज के अड़तीस मिनट दो बटे ग्यारह पे एक बार नब्बे बनेगा, और इसको तो सिंप्लीफाई कर नहीं पाओगे, तो ये चार बज के पाँच मिनट पाँच बटे ग्यारह पे एक बार नाइन्टी बनेगा। तो ये दो ऐसा एग्जैक्ट समय होगा जब घड़ी की सुइयों के बीच में नब्बे डिग्री का समय होगा। सबको समझ में आया है, बहुत मजा आ रहा है सबको, क्लियर हो गया, कोई परेशानी कोई दिक्कत नहीं ना। मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूं, आप सभी जल्दी से आंसर बताना, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आएगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, आसानी से बताइएगा। क्लियर एवरीवन, सबको समझ में आ गया भाई? ठीक, तो एक फॉर्मूला क्या याद रखना था हमें कि मिनट प्लस मिनट बाई इलेवन, मतलब कि देख लो कि कहां पे आपका नब्बे पूछा गया। अच्छा बताओ, वो पूछता सिक्सटी डिग्री कब बनता, अगर मान लो पूछता सिक्सटी डिग्री कब बनता तो कहां पे रखते? वो पूछ लेता कि भाई ये बताओ तीन से चार के बीच में सिक्सटी डिग्री कब बनता, तो घंटे वाली सुई तीन पे रखते, एक मतलब थर्टी, दो मतलब सिक्सटी, यानी एक बार पांच पे होता तब बनता।
एक मतलब थर्टी, दो मतलब सिक्सटी, यानी एक बार एक पे होता तब बनता, तो पच्चीस प्लस पच्चीस बटे ग्यारह और पाँच प्लस पाँच बटे ग्यारह। क्लियर है गाइज? अगर वो पूछ लेता आपसे कि बताओ भैया थर्टी डिग्री कब बनता, तो थर्टी मतलब एक बढ़ा दो, तो चार यानी कि बीस प्लस बीस बटे ग्यारह और दो मतलब कि दस प्लस दस बटे ग्यारह। कितना आसान कॉन्सेप्ट है, आप आसानी से समझ सकते हो, कोई बहुत बड़ी परेशानी नहीं है, बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है। ये तरीका पता करने का कि हम कैसे बता पाएं कि 10 डिग्री कब बनेगा, 20 डिग्री कब बनेगा, 40 डिग्री कब बनेगा, 60 डिग्री कब बनेगा, 90 डिग्री। देखो पेपर, रेलवे पेपर में 10-20 नहीं पूछा जाएगा, ये अदर लेवल पे चले जाएंगे। हमसे सिर्फ सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भैया ये बताओ 60 कब बनेगा, 90 कब बनेगा। अच्छा ये भी क्वेश्चन आता है, बताओ भैया जीरो कब बनेगा, 3 से 4 के बीच में। यार जीरो तो तभी बनेगा ना जब दूसरी वाली सुई भी तीन ही पर हो, एकदम एंगल ना जाए, तो हम क्या बोलेंगे पंद्रह प्लस पंद्रह बटे ग्यारह, यानी तीन पे होने का मतलब पंद्रह। इसको और सिंप्लीफाई करोगे, एक चार बटे ग्यारह लिखोगे, यानी एक सोलह चार बटे ग्यारह हो जाएगा, यानी तीन बज के सोलह मिनट चार बटे ग्यारह सेकंड पे जीरो डिग्री बन जाएगा। बोलो क्या इतनी बात सभी को समझ में आई कि नहीं आई? क्या इतनी बात सभी को क्लियर हुआ है कि नहीं हुआ? ऑल क्लियर, ऑल बात बिल्कुल समझ में आ गई, कोई परेशानी कोई दिक्कत नहीं। अब थोड़ा सा अगले बात पे आते हैं, अगली बात समझते हैं कि क्या है अगली बात, और जबरदस्त चीज समझते हैं, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन में एक और चीज पूछा जाता है कि घड़ी की सुइयां 10 मिनट के, अ, 10 मिनट बाद कितने पर होंगी या 15 मिनट के बाद। तो 5 मिनट बाद पूछेगा तो यानी 4 पर पहुंचेगा, तो फिर 20 प्लस बीस बटे ग्यारह। दस मिनट बाद पूछेगा तो 5 पे पहुंचेगा, तो फिर 25 प्लस पच्चीस बटे ग्यारह। क्लियर गाइस? ये एक पहला कॉन्सेप्ट था जो मैं आज आपको वीडियो में पढ़ाने वाला था, यानी आज का दूसरा कॉन्सेप्ट। अब जो मैं आगे आपको पढ़ाऊंगा वो तो बहुत तगड़ा कॉन्सेप्ट है, बहुत बेहतरीन कॉन्सेप्ट है, ध्यान से समझिएगा। इस कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन आपने हर बार रेलवे के पेपर में सुना होगा, पढ़ा होगा और देखा भी होगा। कौन सा? How much angle, यानी कि कितना कोण, बहुत पूछा जाता है यार ये क्वेश्चन, ठीक है। लो इसका रामबाण इलाज एक देख लो और भूलोगे नहीं। पूरे अगर बात करोगे तो क्लॉक में सिर्फ दो फॉर्मूले हैं, एक तो मिनट प्लस मिनट बाई इलेवन जो मैंने आपको पढ़ा दिया, दूसरा जो है वो है आप सभी के लिए थर्टी एच माइनस ग्यारह बटे दो एम। ये मॉड में रहेगा क्योंकि एंगल कभी भी नेगेटिव नहीं जाएगा घड़ियों के बीच में। अच्छा क्वेश्चन कैसे आएगा, क्वेश्चन कैसे आएगा ये तो बताओ मुझे, क्वेश्चन कैसे आएगा। जैसे ये बताओ, अगर मैं कहता हूं मान लो घड़ी में साढ़े तीन बज रहा है, तो क्या यानी 90 डिग्री पे है क्या दोनों सुइयों के बीच में, घंटे वाली और मिनट वाले? नहीं ना, 90 पे तो है नहीं। क्यों 90 पे नहीं है समझना, क्योंकि एकदम साढ़े तीन तो हमें दिख रहा है, लेकिन कुछ ना कुछ आगे पीछे मामला चलता रहता है। समझ रहे हो मेरी बात को भाई? एकदम जो है पूरी की पूरी सुइयां तो हमें एकदम दिख ही रही हैं, लेकिन आगे पीछे कुछ ना कुछ मामला क्या होता रहता है वो तो भाई चलता ही रहता है, सीधी सी बात है। तो अगर मैं इसी तरह के क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई ये बताओ जब घड़ी की सुइयों में मान लो कि साढ़े तीन बज रहा है तो घड़ी की मिनट वाली सुई और घंटे वाली सुई के बीच का एंगल कितना होगा? आपने सबने देखा है ना ऐसे क्वेश्चन, करा जाए सॉल्व, पक्का है, नोट बना रहे हो ना, तो आ जाओ जरा देखते हैं। साढ़े तीन बजे कितना एंगल बनेगा मिनट वाली सुई एंड घंटे वाली सुई में? कुछ नहीं करना है। क्या फॉर्मूला बताया भाई मैंने, जरा ध्यान से समझना। मैंने कहा भाई थीटा जो भी होगा वो थर्टी एच माइनस ग्यारह बटे दो एम हो जाएगा। आपने कहा सर जी इतना कैसे आसान हो गया, तुरंत आपने कह दिया भाई देखो भाई थर्टी एच, एच मतलब होता आवर, कितना घंटा हुआ, आवर कितना हुआ, तीन घंटा हो गया। ग्यारह बटे दो मिनट का मतलब होता है तीस, क्योंकि तीसवें मिनट पे पूछा है, दो से काटोगे तो पंद्रह आ जाएगा, तीस तिया ये क्या हो गया नब्बे हो गया, माइनस पंद्रह गुणे ग्यारह करो तो पंद्रह एक नम पंद्रह और पंद्रह एक नम पंद्रह एक सोलह, नब्बे में से एक सौ पैंसठ माइनस करोगे तो आपको मिलेगा क्या, माइनस पचहत्तर, लेकिन मॉड लगा है ना तो सिर्फ पचहत्तर आ गया। ठीक है, ये बात तो समझ में हो गई। अच्छा ये बताओ साढ़े तीन बजे मैंने पूछा था ना, साढ़े तीन बजे या साढ़े तीन बजे या जब घड़ी में या कोई भी समय होगा तो तो एंगल दो बनेंगे, एक तो अंदर वाला और एक तो बाहर वाला, बनेगा कि नहीं बनेगा? तो एक तो अंदर वाला हमारे पास पचहत्तर आ गया, बाहर वाला चाहिए तो पूरा होता है तीन सौ साठ, उसी में से माइनस कर लो। तो भैया एक आंसर आ गया पचहत्तर और दूसरा चाहिए तो तीन सौ साठ में से क्या करो, पचहत्तर माइनस कर लो, ये दूसरा एंगल हो गया। क्लियर गाइज, क्या आसान लगा कि नहीं लगा और क्या हर बच्चे को समझ में आया कि नहीं आया, पहले तो मुझे यही बता दो। आ गया, सबको समझ में आ गया। सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट याद रखना, अभी मैं आपको इसका एक ट्रिक भी बताऊंगा, कॉन्सेप्ट जबरदस्त था, एक शॉर्ट ट्रिक्स बताऊंगा, आपको मजा आ जाएगा, वाकई कहोगे सर जी बस अब स्वर्ग की प्राप्ति हो गई। पक्का? पहले दूसरा मुझे क्वेश्चन बताओ। मैंने कहा मेरे भाई ये बताओ जल्दी से, कोई समय आप लोग जो मन करे अपने मन से ले लेना और देखना आपका आंसर आया कि नहीं आया। आपके लिए चलो होमवर्क मैं दे देता हूं, आप खुद ही निकालना इस चीज को। मैंने कहा नौ बज के पच्चीस मिनट हो रहा है तो कितना एंगल बनेगा? मैंने कहा चार बज के चालीस मिनट हो रहा है तो कितना एंगल बनेगा? मैंने कहा छः बज के साढ़े छः बज रहा है तो कितना एंगल बनेगा? और मैंने कहा अगर मान लो घड़ी में नौ बजकर या नौ तो हमने बजा लिया, मानो घड़ी में दो बज के दस मिनट हो रहा है तो कितना एंगल बनेगा? अब आपको इसमें से सॉल्व करना है, जो कहोगे मैं वो बता दे रहा हूं अभी, और फिर आगे आप सॉल्व करना, ठीक है। कौन सा बता दे, एक दो तीन चार, जल्दी जो कहोगे वो बता देंगे भाई। चलो मैं कोई भी बता देता हूं, जैसे मैंने दो दस ले लिया है ना, सिंपल सा। क्या फॉर्मूला है भाई, थर्टी एच माइनस ग्यारह बटे दो एम, यही तो फॉर्मूला है, ठीक। थर्टी एच मतलब कौन सा घंटा चल रहा है, दो बज के दस मिनट यानी ये दूसरा घंटा, तो थर्टी गुणे दो माइनस ग्यारह बटे दो एम मतलब कौन सा मिनट, दसवां, दो से काटोगे दस, तीस दूनी साठ में से ग्यारह पच्चीस पचपन घटा दोगे तो कितना आ गया, पाँच मिनट आ गया, यानी पाँच डिग्री आ गया। जब एक पाँच आया तो दूसरा कितना आएगा, तीन सौ, आपके लिए कितना आएगा भाई, तीन सौ पचपन आ गया, क्योंकि तीन सौ साठ में से माइनस करोगे। नोट कर लो।
ठीक है, क्लियर गाइज, ऑल क्लियर, कोई परेशानी कोई दिक्कत नहीं, बहुत जबरदस्त, सबको समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, चलो अगले पे आते हैं, अगला कॉन्सेप्ट समझते हैं। ठीक, नोट कर लीजिए, वीडियो पाउच कर करके देखा करिए। ये वीडियो भले है 20 मिनट की, भले है 25 मिनट की, भले है 10-15 मिनट की, लेकिन अगर आप इस वीडियो को समझना चाहोगे तो वीडियो बहुत लंबी है, बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे वीडियो में क्लियर होते हैं। अब मैंने एक समय आपको दिया, मैंने कहा पाँच बज के बीस मिनट पर कितना बचेगा, मैंने कहा आठ बज के बत्तीस मिनट पर कितना एंगल बनेगा, मैंने कहा आप सभी से कि दो बज के सोलह मिनट पर कितना एंगल बनेगा, मैंने कहा आप सभी से आ, कि कौन सा समय ले ले भाई, चार बज के दो बज के सोलह नहीं लेते हैं, दो बज के आठ मिनट पे ले लेते हैं और चार बज के सोलह ले लेते हैं, कितना समय होगा, कितना कोण बनेगा, बताओ बड़ा जल्दी से। पहले आप पाँच बज के बीस मिनट पर निकालना, मुझे बताना कैसे करोगे। थर्टी एच माइनस ग्यारह बट्टे दो एम से ना आप खुद ही निकालो और मुझे बताना कि भैया कितना एंगल आया, सब के सब बच्चे खुद ही निकालना, पक्का है? आप निकालोगे ना, पक्का निकालोगे ना? लेकिन मैं नहीं निकालूंगा, मैं डायरेक्टली बता दूंगा यहाँ पे चालीस डिग्री बनेगा, मैं डायरेक्टली बता दूंगा यहाँ पे चौंसठ डिग्री बनेगा, मैं डायरेक्टली बता दूंगा यहाँ पे सोलह डिग्री बनेगा, और मैं डायरेक्टली बता दूंगा यहाँ पे बत्तीस डिग्री बनेगा। अरे कैसे डायरेक्टली बता पाएंगे भाई, ये भी तो बात है, इतना तेजी से कैसे, वो तो इतना बड़ा आपने फॉर्मूला बताया था थर्टी एच माइनस ग्यारह बटे दो एम, अब इतना डायरेक्टली कैसे, तो जरा समझो कैसे। जब इस क्वेश्चन, इस वाले सीरीज में एक चीज देखोगे कि इसको काटोगे तो एक और चार का रेशियो आ रहा है, पाँच चौका बीस, आठ चौक बत्तीस, दो चौक आठ, चार चौका सोलह। तो कभी भी अगर एक और चार का रेशियो आ जाता है घंटे और मिनट के बीच में, तो जो एंगल बनता है वो मिनट का डबल हो जाता है। निकाल के आपने देखा होगा तो भी सेम आंसर आ रहा होगा। अरे बोलो हाँ या ना। अरे क्लियर है क्या सभी को? पक्का है, कर पाओगे? समझ आया? बिल्कुल आसान लगा, जबरदस्त लगा, ठीक है। अब मान लेते हैं आगे आते हैं। मैंने कहा ये बताओ मेरे भाई, सब के सब जरा जल्दी से बताइएगा कि अगला मैं आपको जो पूछ रहा हूं वो मुझे बताएगा कि पांच बज के पच्चीस मिनट पे कितना बनता है। या मैंने पीएम वीएम कुछ लिखने की जरूरत ही नहीं है, चाहे सुबह हो चाहे शाम हो, एक ही बात तो होगी। ब्लैक पेन से लिख देता हूं ताकि आपको थोड़ा अच्छा फीलिंग आए। पाँच बज के पच्चीस मिनट पे आप सभी से पूछा है, मैं पूछूं ये बताओ आठ बज के चालीस मिनट पे कितना होगा, मैं पूछूं आपसे नौ बज के पैंतालीस मिनट पे कितना एंगल बनेगा, या मैं पूछूं आप सभी से दस बज के पचास मिनट पे कितना एंगल बनेगा। समझ तो गए होगे क्या चल रहा है इसमें। एक और पाँच, पचपन पच्चीस, आठ पंचे चालीस, नौ पचे पैंतालीस, दस पचे पचास, बोले तो एंगल के बीच का कितना आ रहा है, एक और पाँच के बीच का डिफरेंस आ रहा है। और अगर कभी भी एक और पाँच के बीच का डिफरेंस आ जाता है तो जो भी एंगल होता है वो मिनट का आधा हो जाता है। नोट कर लीजिए।
निकाल के देख लेना और बताना कि आया कि नहीं आया। इसका आंसर आएगा साढ़े बारह डिग्री, इसका आंसर कितना आएगा बीस डिग्री, इसका आंसर कितना आएगा साढ़े बाईस डिग्री और इसका आंसर कितना आएगा पच्चीस डिग्री, क्योंकि जो भी मिनट लिखे हैं इसका आधा ही क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा। अरे बोलो हाँ या ना, क्या इतनी बात समझ में आई है कि नहीं आई है, क्या इतनी बात क्लियर हुई है कि नहीं है? अगर इतनी बात समझ में आई है, इतनी बात क्लियर हुई है तो बोल दो हाँ सर जी एकदम बात समझ में आ गई, एकदम बात क्लियर हो गई। तो इतने क्वेश्चन आपके घड़ी में पूछे जाते हैं। एक स्लो और फास्ट का भी क्वेश्चन पूछा जाता है जो मैंने बहुत पहले पुरानी वीडियो में कराया था। तो अगर आप clock MD classes Satyam sir डालोगे तो आपको वो भी पुरानी वीडियो मिल जाएगी जिसपे लगभग चार लाख से ज़्यादा व्यूज थे। वो भी आप वीडियो देख सकते हो जहाँ पर मैंने आपको स्लो कैसे होता है, फास्ट कैसे होता है, ये सारी चीज़ें बताई थी। अगला वाला जो वीडियो आएगा वो डाइस का वीडियो आएगा और डाइस का ऐसा ज़बरदस्त वीडियो आएगा कि ना आपने ऐसा पढ़ा होगा और ना ही ऐसा कभी सुना होगा। कल मैं मैराथन क्लास भी कर रहा हूं आप सभी के लिए। जो मैराथन क्लास होगी वो भी बहुत शानदार होगी, बहुत ज़बरदस्त होगी। मैराथन क्लास को भी इंजॉय करिएगा। ट्रिग्नोमेट्री को ख़त्म करने की प्लानिंग है, वो आप लोग एंजॉय करिएगा। टाइम आपको पता चल जाएगा, आपको दिख जाएगा, वो टाइम पहले ही मिल जाएगा। और इस वीडियो में हम इतना ही कर रहे हैं। एक आपसे गुजारिश है कि वीडियो जितना हो पाए उतना दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए, जितना हो पाए उतना इसको हर जगह पहुंचाए, क्योंकि हम शेयर नहीं कर रहे हैं तो इसको हम सिर्फ वीडियोज बनाने में और क्वालिटी कंटेंट करने में ही समय दे रहे हैं। तो आप हो पाए तो जितना शेयर करिएगा और मैक्सिमम वीडियो बच्चों लोग तक पहुंचाइए। और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है भैया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और एक बार बेल आइकॉन पर जरूर क्लिक करिएगा ताकि जितनी भी वीडियोज हैं आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिले, समय मिले ना मिले, ये तीन आपको जरूर वीडियो मिलेंगी, दस बजे, तीन बजे और सात बजे। इसका जरूर लुत्फ उठाइए। तब तक के लिए चलते हैं, bye bye, good night, take care guys, thank you so much.